Assalamualaikum, Welcome to my YouTube channel, Howdy Birds आज की जो हमारी वीडियो है, वो है सन कन्योर के बारे में के सन कन्योर से हम कैसे अच्छी ब्रीड ले सकते हैं सन कन्योर की लाइफ के बारे में आपको बताऊंगा और सन कन्योर के बारे में जितनी इंफर्मेशन मुझे है मैं इंशालला शेयर करूँ आपसे और इस वीडियो को देखिएगा एंड तक अमीद करता हूँ आप बहुत कुछ सीख पाएंगे ऐसी मजीद वीडियो को देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि ऐसी इनफर्मेटिव वीडियो आपको ज़रूर मिलती रहें मेरे पास ये एक साल से ब्रीड कर रहे हैं मेरे ये जो पेर आप देख रहे हैं मैंने इनको डेप्ट वाले केजिस में रखा हुआ है डेप्ट वाले केजिस की ब्रीडिंग अच्छी होती है संकनियोर का जो बॉक्स है वो केज से हमेशा बाहिर होना चाहिए अक्सर आपने सुना होगा कि संकनियोर अपने बच्चों को मार देते हैं वो बॉक्स का ही इशू होता है कि बॉक्स इनका फिक्स नहीं होता जिसकी वजह से ये कमफर्टेबल नहीं होते और अग्रेसिव हो जाते हैं जो बॉक्स है वो हमेशा केज से बाहिर होना चाहिए इस से आपको असानी होगी चिक्स चेक करने में और अंडे चेक करने में और बर्ड को आप कंट्रोल भी कर सकते हैं और सन कनियोर का जो बॉक्स ब्रीडिंग बॉक्स साइज है वो रिंग नेक्स साइज का होना चाहिए ज्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए क्योंकि इस बर्ड का ये इशू है कि ये अपने अंडे बिखेर देते हैं और इनके बच्चे अक्सपाइर हो जाते हैं और इनसे संभाले नहीं जाते संकनेवर का जो बर्ड है वो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है और ब्रीडिंग के दुरान ये बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो जाता है आपको चाहिए कि जितना भी इसको पुट सकून महौल दे सकें आप इसको मियसर करें ताके ये अच्छी ब्रीडिंग कर सकें मेरा ये जो केज स्टाइल है वो आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि मैंने किस तरहां से केज का स्टाइल बनाया है जिससे मैं इनको आसानी से दाना पानी इनका चेंज कर सकता हूँ डेली रूटीन के वाइज और इनको फ्रूट्स वगरा डालने में भी आसानी होती है इनका जो केज साइज है वो दो दो चार है चार फिट डेप्ट है दो फिट हाइट है और दो फिट फ्रन्ट है संकनियोर का फेवरेट फूड मैंगो है ज्यादा शोख से ये मैंगो खाते हैं उसके बाद सेव केला उसके बाद अंगूर बड़े शोख से खाते हैं और मैं तमाम बर्ड्स को यही फ्रूट्स डालता हूँ क्यों यह नहीं कि एक बर्ड के लिए अलग है तो दुसरे के लिए अलग है तमाम बर्ड्स को यही फ्रूट्स मैं डालता हूँ यह बहुत शोख से खाते हैं आज जितनी मालूमात मैंने आपको दी है उमीद है कि आपको अच्छी लगी होगी आज के लिए इतना काफी है अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें और शेयर कर दें मिलते हैं अगली वीडियो में इन्शालला अगर आपको अच्छी लगी है अगर आपको अच्छी लगी है अगर आपको अगर आपको अच्छी झाल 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 झाल